तो हमारा जो प्राइड है दिल्ली का health और education मॉडल, इसी को हम Republic Day parade में शोकेस करना चाहते यही हम दिखाना चाहते थे कि हमने कितना लैंडमार्क ट्रांसफॉर्मेशन किया है सालों में दिल्ली के अंदर health और education में।
आम आदमी पार्टी ने BJP की केंद्र सरकार पर एक राजनीतिक कदम के तहत दिल्ली सरकार की झांकी को गणतंत्र दिवस परेड में शामिल नहीं करने का आरोप लगाया है। पार्टी ने दावा किया है कि ऐसा इसलिए किया गया ताकि स्वास्थ्य और शिक्षा मॉडल को प्रदर्शित करने की दिल्ली सरकार की योजनाओं को विफल किया जा सके। आम आदमी पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा, दिल्ली के विश्वविख्यात शिक्षा और स्वास्थ्य मॉडल को गर्व से हम Republic Day parade में झांकी पर दिखाना चाहते थे, लेकिन अफसोस कि ये होने नहीं दिया।
पर बहुत अफसोस की बात है कि ये होने नहीं दिया गया। ये भाजपा की गंदी राजनीति नहीं तो क्या है कि आप लगातार पिछले पांच वर्षों से देखिए कि भाजपा शासित असम को, तो हमारा जो प्राइड है दिल्ली का health और education मॉडल, इसी को हम Republic Day parade में शोकेस करना चाहते थे। यही हम दिखाना चाहते थे कि हमने कितना लैंडमार्क ट्रांसफॉर्मेशन किया है बीते कुछ सालों में दिल्ली के अंदर health और education में। पर बहुत अफसोस की बात है कि ये होने नहीं दिया गया। ये भाजपा की गंदी राजनीति नहीं तो क्या है कि आप लगातार पिछले पांच वर्षों से देखिए कि भाजपा शासित असम को, भाजपा शासित उत्तर प्रदेश को, भाजपा शासित उत्तराखंड को, भाजपा शासित गुजरात को लगातार मौका दिया जा रहा है, पर इस बार भी पिछली बार की तरह दिल्ली और पंजाब दोनों को एक्सक्लूड किया गया है। साथियों, Arvind Kejriwal जी ने देश के सामने एक
प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपकी प्रवक्ता प्रियंका ने केजरीवाल के दिल्ली मॉडल की जानकारी भी दी।
इस दिल्ली मॉडल में साथियों, Arvind Kejriwal जी ने देश के सामने एक दिल्ली मॉडल रखा। इस दिल्ली मॉडल में देश में सबसे कम महंगाई है और हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम है। इस दिल्ली मॉडल में 200 यूनिट बिजली फ्री है और उसके ऊपर देश की सबसे सस्ती बिजली है। इस दिल्ली मॉडल में पिछले 10 साल में लगभग 30 फ्लाईओवर रेडी हो चुके हैं जो एस्टिमेटेड कॉस्ट के नीचे थे और 557 करोड़ की बचत हुई। दिल्ली मॉडल के तहत आज देश में one of the highest charging points और charging stations EV electric vehicles के लिए है। एक बहुत प्रोग्रेसिव इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी है जिसके तहत 17% रजिस्ट्रेशन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का हुआ है जो देश में हाईएस्ट है।
एक तरफ आप केंद्र सरकार पर दिल्ली सरकार की तरफ से झांकी के लिए भेजे गए प्रस्ताव को अनुमति नहीं देने का आरोप लगा रही है, वहीं दूसरी तरफ BJP ने दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में नकली दवाएं बांटने के मामले में विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान BJP ने दिल्ली सरकार के मंत्री सौरभ भारद्वाज की बर्खास्तगी की मांग की।
दिल्ली में अस्पतालों में जाइए, लाइन लगी हुई है ऑपरेशन थिएटर पे। दिल्ली के सरकारी हॉस्पिटल के बासठ ऑपरेशन थिएटर ऐसे हैं जो बंद पड़े हैं, काम नहीं कर रहे हैं।
कारण क्या है? डॉक्टर नहीं है, मैन पावर नहीं है, टेक्नीशियन नहीं है। अरे Arvind Kejriwal, ये तुम्हारी ज़िम्मेदारी थी, इसके लिए तो अधिकारी दोषी नहीं है, लेकिन नहीं लगाना है क्योंकि पैसे चाहिए, हर चीज में पैसे चाहिए। और ये सरकार ऐसे नायाब नगीनों से भरी है, हाथ लगाओ तो डिग्री नकली, राशन कार्ड की आड़ में औरत के साथ खिलवाड़, हवाला में सत्येंद्र जैन बंद, शराब के कारोबारी मनीष सिसोदिया और एक टिकट ब्लैकिया तो पहले से अंदर है।
दरअसल BJP ने केजरीवाल सरकार पर आरोप लगाया है कि केजरीवाल सरकार नकली और खराब गुणवत्ता वाली दवाओं को अस्पताल में बेच रही है।